नमस्ते खमागिनी असलाम वालेकुम केमशों के रोहाल का सकाय मैं हूँ करन रजानी आप देख रहे हैं बॉलीवूड की खबरे लगातार हमारे साथ हमारे चैनल पर जो कि है बॉलीवूड हेल्प लाइन अगर आपने सब्सक्राइब ने किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको पल-पल की खबरे मिलते रहें दोस्तों कल बॉलीवूड एक्टर रोहित रॉय ने जो की रॉनित रॉय के भाई हैं दोनों ही भाई बॉलीवूड में काफी शांदार अभिने करते हुए पैचाने गए हैं और उनके ज जो जनता है वो नाराज हो गई लेकिन दोस्तों पिछली बार भी मैंने आपको बताया था कि जब किसी के यूट्यूब पर आप कॉमेंट करते हैं तो उसके पहले आप खुद के अंदर जाक लें कि आप कौन है आपने क्या किया है रोहित रॉय जैसे बड़े एक्टर को आ मैं उन लोगों को ये बोलना चाहता हूँ, जो कॉमेंट्स करते हैं बिना सोचे, गालियां लिखते हैं, अबद्रश शब्द वापड़ते हैं, क्या उनके घर पे उनकी मा बेहने नहीं है, क्या उनकी मा बेहने उनका ये पोस्ट पढ़ेंगी, उनका ये कमेंट पढ़ेंगी वो ऐसे शब्द लिखते हैं, जो की काफी ज़्यादा शर्मनाग है, ऐसे में रोहित रॉय की मा सततर साल की 77 येस की है, अगर उन्होंने वो पोस्ट का कॉमेंट पढ़ लिया, तो सोचिए क्या होगा हो, वहाँ पर ऐसे शब्द लिखेते हैं, जहां पर एक मा जो अपने बेटों को रोज फॉलो करती है, रोज उनके पोस्ट पढ़ती है, रोज उनके कॉमेंट्स पढ़ती है, वहाँ पर वो कॉमेंट में देखती है कि उनके बेटे के लिए कुछ गालिया लिखी हुए है, कुछ अभदर शब्द लिखे हुए है, तो आप कह सकते हैं कि ये ची है अगर हमने ये पोस्ट आपके पोस्ट पर ऐसा कमेंट किया होगता तो आपका परिवार क्या सोच था उनका जो पोस्ट था वो डिलीट हो चुका है लेकिन वो काफी जादा नाराज है उन्होंने कहा कि अगली बार किसी भी इंसान के वीडियो पर या पोस्ट पर कॉमेंट करने से पहले दो बार सोचना बहुत ही सई वीडियो बनाया है आप लोग वो उस वीडियो को जरूर देखे आप देख रहे हैं बॉलिवूड की ख़बरे हमारे साथ हमारे चैनल बॉलिवूड हेल्पलाइन बरतबते के लिए मैं एंकर कर रहा है जानी तेक केर और गुडबाई